गुड आफ्टरनून। तो एक क्वेश्चन है यहाँ पे कि कोई राशि जो वो चक्रवृद्धि ब्याज के साथ, चक्रवृद्धि ब्याज होता है compoundinterest, मतलब कि इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लग रहा है। तो बोल रहा है कि उसके साथ जो दो वर्षों में 400 हो गई और आगे लिखा है तीन वर्षों में 500 हो जाती है, तो वह राशि क्या है? एक अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी इसको नहीं कहा जा सकता। आपको साधारण ब्याज हो गया, चक्रवृद्धि ब्याज हो गया, मतलब कि मूलधन, दर, टाइम, इस सभी के बीच में आपको रिलेशन पता होना चाहिए, कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए, compoundinterest कैसे निकालते हैं वो सभी आप, बातें आपको पता होनी चाहिए, तभी जो आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। फिलहाल देखते हैं, इजी क्वेश्चन है, तो चलिए फिर ज़्यादा डिले ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं व्हाइट बोर्ड पे आ रहा हूँ, लेकिन पहले क्वेश्चन को एक बार फिर से समझते हैं। इसने बोला कि चक्रवृद्धि ब्याज है और दो वर्ष में 400 हो गया, तीन वर्ष में 500 हो गया, ठीक है। अब आप याद रखेंगे, मैं जो वो व्हाइट बोर्ड ओपन कर लिया। देखिए कोई चक्रवृद्धि ब्याज है, सबसे पहले तो आपको, आपको पता है कि सिंपल इंटरेस्ट जो भी लगता है, जैसे कोई चीज़ हमने ली है तो वो बोलेगा कि चीज़ या कोई पैसा किसी से लिया है तो वो बोलेगा कि एक, एक साल में इतना परसेंट ब्याज देना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट कितना ब्याज है वो परसेंटेज में बताएगा कितना परसेंट देना पड़ेगा। तो सिंपल इंटरेस्ट जो चुकाना पड़ेगा एक साल में, वो जो वो हमारा सिंपल सा फार्मूला है पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। यहाँ पे जो पी है वो जो वो प्रिंसिपल है, मतलब प्रिंसिपल वैल्यू है जो आपने पहले लिया है किसी से। आर का मतलब रेट होता है, कितने परसेंट रेट पे लिया है, ठीक है, दो परसेंट हो सकता है, तीन परसेंट, आठ परसेंट। टी मतलब कि टाइम पीरियड होता है, आ, मतलब कितने साल के लिए, दो साल, तीन साल। यहाँ पे ना सिंपल इंटरेस्ट है, ये जो वो सभी सालों के लिए बराबर होता है। जैसे मान लीजिए कि मैंने किसी से हंड्रेड रुपीज़ लिए, तो वो बोलेगा कि हर साल आपको fifty rupees, sorry fifty percent देना पड़ेगा। तो जैसे ही एक साल हो जाता है तो मुझे जो वो फिफ्टी रुपीज़ उसको देना पड़ेंगे, और इसके साथ तो टोटल अमाउंट हो गया one fif one hundred plus fifty, तो ये हो गया टोटल वन फिफ्टी। मतलब कि एक साल के बाद मुझे अगर फिफ्टी परसेंट देना पड़ रहा है तो वन फिफ्टी रुपीज़ देना पड़ेंगे। कुछ इस टाइप से आप इसको समझिए। ये तो हुई सिंपल सी बात। अब देखिए बात ऐसी है कि यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट की बात नहीं हो रही, यहाँ पे compoundinterest की बात हो रही है, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है? चक्रवृद्धि ब्याज होता है जैसे ब्याज पर ब्याज लग रहा है। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे हंड्रेड रुपीज़ लिए थे, वो बोलेगा कि फिफ्टी रुपीज़ जो वो आपको देना पड़ेंगे, फिफ्टी रुपीज़ आपको, सॉरी फिफ्टी रुपीज़ बोल दो क्योंकि फिफ्टी परसेंट ही हंड्रेड का फिफ्टी होता है, ठीक है। अभी बोलेगा कि एक साल के बाद आपको फिफ्टी परसेंट देना पड़ेगा, मतलब कि दर जो है वो जो वो हंड्रेड पर फिफ्टी परसेंट है। अब क्या हुआ, एक साल के बाद जो वो उसको वन फिफ्टी वापस करना पड़ेगा, वन फिफ्टी वापस करना पड़ेगा। अभी बोलेगा कि वन फिफ्टी वापस अगर आपने नहीं किया तो इस पर भी ब्याज लग जाएगा। ये जो ब्याज था, ये जो टोटल अमाउंट आया, इस पर भी फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो वन फिफ्टी का वन फिफ्टी परसेंट निकाल लेते हैं, वन फिफ्टी का फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट ऐसे निकालेंगे, परसेंट मतलब नीचे हंड्रेड, तो वन फिफ्टी का का मीन्स मल्टीप्लाई, जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, फिफ्टीन फाइव जाओगे सेवेंटी फाइव।
तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ऐसा हुआ कि एक साल में उसको फिफ्टी रुपीज़ देना था। अगर सिंपल इंटरेस्ट होता तो जो फिफ्टी फिफ्टी हर साल देता, लेकिन यहाँ पे अगर एक compoundinterest हो गया, ब्याज पर ब्याज हो गया, तो दूसरी साल उसको सेवेंटी फाइव रुपीज़ जो वो देना पड़ेंगे, ठीक है। मतलब हंड्रेड का seventy five percent seventy five ही होता है, तो यहाँ पे दूसरी साल उसको सेवेंटी फाइव परसेंट देना पड़ा, सेवेंटी फाइव रुपीज़ देना पड़े, ठीक है। ये होता है चक्रवृद्धि ब्याज। अब इसका जैसे आपको बोला गया है कुछ भी, तो इसका एक सिंपल सा फार्मूला है, ठीक है। क्या फार्मूला है इसका? फार्मूला है पी, एक मिनट, हाँ ठीक है, compoundinterest का जो फार्मूला है वो है P multiply one plus R upon hundred. Simple सा मैं आपको बता रहा हूँ पहले। यहाँ पे एक टी लिखा होता है या एन लिखा होता है, यहाँ पे इसका मतलब है टाइम या नंबर ऑफ कुछ वैल्यूज़ दिया हो, वो एक अलग कंसेप्ट है। फिलहाल हम सिंपल तरीके से समझते हैं कि ये हमारा एक फार्मूला है निकालने के लिए, ठीक है। अब हमें कि, किसकी ज़रूरत है, हमें निकालने को क्या बोला है इसने? बोला है कि दो वर्षों में चार सौ हो गया, पाँच तीन वर्षों में पाँच सौ हो गया। यहाँ पे ना हमारे पास अगर ये दो वर्षों में चार सौ हो गया, मतलब कि हमारे पास जो वो ये वाला जो compoundinterest है वो जो वो चार सौ मान लेते हैं दो वर्षों का, ठीक है, ये तो गिवन है, ठीक है। पी जो वो हमें निकालना है, टाइम पीरियड भी हमारे पास गिवन है। टाइम पीरियड में क्या गिवन है, ये दो वर्षों के लिए या तीन वर्षों के लिए टाइम पीरियड भी हमारे पास गिवन है, मतलब, ठीक है। अब क्या हुआ, हम हमें एक चीज़ की ज़रूरत है यहाँ पे रेट निकालने की। अगर रेट होता तो हम यहाँ से पी की वैल्यू निकाल लेते हैं, वही हमारा आंसर होता है। पहले हमें रेट निकालना पड़ेगा, तो रेट मतलब दर, कितने परसेंट दर पे हमने दिया है। अब आप यहाँ पे समझने की कोशिश करिए कि दो वर्षों में अगर चार सौ हुआ, तीन वर्षों में पाँच सौ हुआ, क्योंकि वो बढ़ेगा, हमने देखा कि वो बढ़ता कैसे है, ठीक है। अब यहाँ पे ना एक बात समझनी है छोटी सी, चाहे वो साधारण ब्याज हो चाहे वो चक्रवृद्धि ब्याज हो, वो जो पहले वर्ष में तो सेम ही रहेगा। मतलब दो वर्षों में अगर चार सौ दिया तो उस वर्ष में तो साधारण ब्याज भी सेम रहेगा। बस इसी लॉजिक के साथ जब हम लोग यहाँ से दर निकाल लेंगे। और आपको पता ही है साधारण ब्याज निकालने का जो फार्मूला है, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट निकालने का जो फार्मूला है वो है पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे ना एक वर्ष के लिए जो वो कितना हुआ, ठीक है, दो साल में और तीन साल में कितना हुआ, तीन, पहले चार सौ से पाँच सौ बढ़ा ना, वो चार सौ से पाँच सौ बढ़ा। वही जो चार सौ से पाँच सौ बढ़ा, यहाँ पे कितना अमाउंट बढ़ा, ये जो वो कितना बढ़ा, ये जो वो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड बढ़ा। मतलब कि साधारण ब्याज की जगह मैंने हंड्रेड पुट किया और पी पी जो वो क्योंकि हम चार सौ मान के चलेंगे, चार सौ से पाँच सौ हुआ था तो चार सौ था मतलब पाँच सौ हो गया, तो पी मतलब कि जो प्रिंसिपल है वो चार सौ ले लिया हमने, और आर हमें निकालना है, और टाइम जो वो एक एक साल के लिए हम लोग निकाल रहे हैं तो एक मैंने यहाँ पे लिख दिया, बाकी नीचे हंड्रेड। अब यहाँ पे इसको मैं काट लेता हूँ, दो जीरो से मैंने दो जीरो उड़ा दी, ठीक है। अब यहाँ पे फोर बचा, यहाँ पे आर बचा, तो फोर आर, ये बाकी एक मल्टीप्लाई में एक है तो ये तो कुछ भी नहीं है। Four R equal to hundred के बराबर हो रहा है, तो मैं इसको इरेज कर दिया। Four R equal to hundred के बराबर हुआ। अगर मैं आर निकाल दूँ यहाँ पे तो हंड्रेड से फोर डिवाइड हो जाएगा, तो फोर वन जा फोर, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है। तो आर की जो वैल्यू आ गई वो आ गई ट्वेंटी फाइव, मतलब कि जो भी ब्याज चल रहा था, सॉरी जो भी दर चल रही थी वो जो ट्वेंटी फाइव परसेंट पे चल रही है। किस पे चल रही है? ट्वेंटी फाइव परसेंट पे चल रही है। अब हमें, हमने देखिए दर निकाली ट्वेंटी फाइव परसेंट पे, अब हम सीधा ही फार्मूला पुट कर देंगे। हमारे पास फार्मूला है जो राशि निकलेगी, ठीक है, इंटरेस्ट निकलेगा, वो जो उसका फार्मूला है हमारे पास, क्या फार्मूला है? पी, मैंने पहले भी लिखा था, P one plus R upon hundred, और यहाँ पे जो वो टी होता है, मतलब कि टाइम कितना लिया। अब देखिए दो वर्षों के लिए गिवन था, ठीक है, दो वर्षों में इतना था, तो हम ना यहाँ पे दो वर्षों के लिए यहाँ पे पुट करेंगे, दो वर्षों के लिए चार सौ था, बस यहाँ पे चार सौ पुट करेंगे, यहाँ पे चार सौ हो गया। और पी जो वो हमें क्योंकि निकालना है, क्योंकि हमें प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है, जो पहला है मूलधन निकालना है। वन प्लस आर जो वो हमने निकाल लिया ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, और टी जो वो हमारे पास दो वर्ष के लिए था। अब इसको सॉल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो पी तो निकालना है, तो वन प्लस ये पच्चीस से हंड्रेड काट दिया मैंने, पच्चीस चौके सौ होता है, वन अपॉन फोर आ गया, ठीक है, स्क्वायर, और यहाँ पे फोर हंड्रेड है। मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ यहाँ पे साइड में इस वाले को ब्लैक से जो मैंने राउंड किया, one plus one by four, one plus one by four को आप ऐसे भी लिख सकते हैं one and one upon four. फिर आपको पता है मिक्स फ्रैक्शन से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं, फोर वन जा four, five point four is इसका जो वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आ जाएगा। तो इसकी जगह मैं फाइव पॉइंट फोर लिखूंगा, तो मैं फिर से लिख लेता हूँ four hundred equal to P था, पी क्योंकि निकालना था, यहाँ पे आ रहा था फाइव पॉइंट फोर का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे ना अगर मैं इसको ऐसे लिखूँ फाइव पॉइंट फोर का मतलब यहाँ पे क्या है, फाइव पॉइंट फोर का मतलब है फाइव पॉइंट फोर दो बार है क्योंकि स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर है ना। अब क्योंकि मैं पी की वैल्यू निकालूंगा तो पी मैंने एक साइड कर लिया, ये दूसरी साइड फोर हंड्रेड है, फोर हंड्रेड से ये जो फाइव पॉइंट फोर है जो डिवाइड हो रहा है मल्टीप्लाई होगा, जो मल्टीप्लाई हो रहा है डिवाइड होगा, मतलब कि फाइव पॉइंट फोर का एक्चुअल में रेसिप्रोकल हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो ये फाइव पॉइंट फोर दूसरी साइड मल्टीप्लाई हो जा करके फोर अपॉन फाइव बन जाएगा, क्योंकि दो बार है तो four upon five, four upon five, बस इसको काटिए आपका आंसर आ जाएगा। मैं फाइव से पहले काट लेता हूँ, हाँ फाइव वन जा फाइव, एट फाइव जो होता है फोर्टी, एट्टी आ गया यहाँ पे, और फाइव वन जा फाइव, सिक्सटीन फाइव जो होता है एटीन, सिक्सटीन आ गया। अब यहाँ पे सिक्सटीन बचा, यहाँ पे एक फोर बचा, फोर बचा, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो sixteen multiply by sixteen, sixteen का स्क्वायर होता है टू फिफ्टी सिक्स। तो एक्चुअल में जो हमारा सॉरी हाँ जो हमारा मूलधन है, सॉरी हाँ ठीक है, वो जो वो कितना है टू फिफ्टी सिक्स है। कहाँ चला गया क्वेश्चन? यस देखिए B second one will be the right answer, two fifty six. ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आपको आप प्रैक्टिस की ज़रूरत है। अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन समझ नहीं आता है तो आपको पहले बेसिक से समझना पड़ेगा कि ब्याज क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, तो फिर तभी आपको ये क्वेश्चन समझ आने वाले हैं। फिर भी मैंने कोशिश की है, अगर आपको समझ आ चुका है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you and have a nice day.